अस्सलामुअलैकुम friends, welcome back to my channel and welcome back to my new vlog. और दोस्तों आज का vlog शुरू कर रही हूँ। ये Thursday का vlog है दोस्तों, और सुबह सुबह से ही शूट कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा सुबह से नहीं, बस आठ नौ बजे के टाइम से शूट कर रही हूँ। तो अभी दोस्तों अब्बा ने फ़ोन किया था मुझे कि मैं क्या लेकर आऊँ, तो मैंने कहा कि आप गोश्त लेकर आएँ, उसका मैं कद्दू का सालन बनाऊँगी और एक कद्दू भी लेकर आइएगा। तो अब्बा ने कहा फिर कि कद्दू का सालन तो रहने दो, आज ना मछली लेकर आते हैं, तो ले आऊँ क्या? तो मैंने फिर अब्बा से कहा कि ठीक है मछली ले आएँ। तो अभी वही अम्मी के साथ हाथ बटाने के बाद, धोने के बाद, यानी कि अम्मी तो धोती तो अम्मी ही हैं, लेकिन पानी वगैरह डालने के लिए हाथ से, क्योंकि फिर मछली की स्मेल हो जाती है अगर मग पकड़ जाए तो, इसलिए मैं अम्मी के साथ होती हूँ। कभी भी इस तरह की चीज़ें धो रही होती हैं अम्मी या फिर मैरिनेट कर रही होती हैं। तो अभी अम्मी ये फ़िश को मैरिनेट कर रही हैं, क्योंकि दोस्तों इसको मैरिनेट करके रख देंगे हम। और फिर इसको मैरिनेट करके हम लोग गए थे थोड़ा सा यहाँ ही अपने मोहल्ले की ही शॉप पर गए थे, क्योंकि आज उन्होंने कहा था उन अंकल ने कि सूट देखने के लिए आ जाना। तो इसको मैरिनेट करने के बाद हम लोग चले गए थे। मोबाइल में साथ नहीं लेकर गई थी बाहर, तो बाहर का वीडियो शूट नहीं हो सका, इसीलिए अभी यही शूट कर रही हूँ। तो दोस्तों ये मछली कैसे बनाते हैं इसकी रेसिपी मैंने एक साल पहले ही अपलोड कर दी है। अगर आपने नहीं देखी है तो इसका link, इस रेसिपी का link मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से आप चेक करके बनाइएगा। बहुत मज़ेदार और टेस्टी बनती है, बिल्कुल सिंपल होती है, तो ज़रूर बनाइएगा। तो अभी यहाँ पर अम्मी ये फ़िश मैरिनेट कर चुके हैं और ये देखिए इसको अभी हम फ्रिज में रख देंगे और रख कर हमें बाहर जाना है। तो अभी बाहर जाकर आने के बाद आपसे मिलती हूँ। तो मोबाइल अगर मैं साथ ले गई होती तो मैं ज़रूर वीडियो शूट करती, क्योंकि मैंने सोचा भी था कि उस दिन वो लेडी ने मेरे काम कैमरे के सामने से हटी ही नहीं, तो मैंने सोचा था कि मैं आज जाऊंगी ना जुमे के दिन, जुमे रात के दिन तो ले आऊँगी वीडियो, तो मैं फ़ोन नहीं लेकर गई थी। तो दोस्तों जब तक फ़िश मैरिनेट हो रही है हम लोग बाज़ार जाकर आ गए और बाज़ार जाकर आने के बाद अम्मी यहाँ पर जवारी की रोटी बना रही है, क्योंकि फ़िश के साथ ना मछली के साथ जवारी की रोटी बहुत मज़ेदार होती है। एक बार आप खाकर तो देखिए, बहुत मज़ेदार होती है। मुझे भी इतना ज़्यादा पता नहीं था कि मछली के सालन, मछली के साथ ना जवारी की रोटी अच्छी होती है। तो अब्बा ने कहा कि तुम खा कर देखो बहुत मज़ा आएगा, तो तब से मेरी भी फेवरेट हो गई है जवार की रोटी और मछली। इसके बाद दोस्तों मैं कपड़े धो रही थी वीडियो शूट करने के बाद रोटी तक का, तो ये वीडियो मेरी बहन ने शूट किया था मेरे लिए। तो थोड़े से कपड़े थे जो मैंने धोने थे तो धो दिए। वैसे तो अम्मी ही धोती हैं ज़्यादातर कपड़े, लेकिन कभी-कभी मैं धो देती हूँ। तो अभी यहाँ पर मैं।
तो थोड़े से ही कपड़े थे तो वो धो दिए मैंने। और जब तक मैं वो धो रही थी तो अम्मी यहाँ पर मछली फ्राई कर रही थी और उसके बाद हम लोगों ने लंच किया क्योंकि दोपहर के लिए बनाई थी तो थोड़ी ही मंगवाई थी तो हमने सारी दोपहर में ही ख़त्म कर दी। अम्मी ने कहा कि मछली की स्मेल आती है तो बाद में सारे बर्तन गंदे हो जाते तो अभी सारे के सारे खा लेते हैं। तो दोस्तों ये है वो वाला सूट, ये है सूट, जो सूट दोस्तों मैं लेकर आई हूँ, जो इधर मैंने रखे हैं ब्लू और थोड़े ये कलर में, वो मैं पहले आज लेकर आई हूँ। और ये दो ग्रीन और ये जो हल्का सा मेहंदी का कलर है, ये सूट मैं आज लेकर आई हूँ। और पहले ग्रीन वाला सूट मैंने लिया था दोस्तों, अपने लिए लिया था। और ये जो नीचे मेहंदी वाला कलर है दोस्तों हल्का सा, वो मेरी बहन का था। तो जब दुकान पर गए ना तो मेरा इरादा बदल गया क्योंकि मैं और मेरी बहन ये मैचिंग कहीं पहनने वाले थे, अगर कहीं भी फ़ंक्शन हो तो। अभी तक तो सोचा नहीं है, बस ड्रेस पसंद आए तो ख़रीद लाए हैं, मुझे अच्छा लगा। तो ये है मेरी बहन का सूट दोस्तों, इसमें जो है वो बॉटम इस तरह से मरून कलर में दिया गया है। मरून कलर बोलूँ या क्या बोलूँ इसको, हल्का सा ब्राउन बोलूँ, एक ही है। तो ये मेरी बहन का सूट है, इसमें दोनों दुपट्टे मैंने निकाल दिए हैं इसके, क्योंकि इनके लिए हमें लाइनिंग और धागे की रील लानी थी तो अम्मी ने इसके दुपट्टे बाहर रख दिए, क्योंकि प्ला बॉटम और टॉप अलग अलग कलर का है तो दो रील चाहिए होंगी। तो ये दोस्तों ये सूट किसका है? ये सूट जो चौथा सूट है ये मेरी मामी के लिए लेकर आए हम लोग, क्योंकि हम, मैंने कहा कि अम्मी जब हम लोग तीनों इस तरह के सूट पहन रहे हैं, क्योंकि ये सेम डिज़ाइन के ही हैं, बस इसमें पैटर्न और डिज़ाइन और कलर अलग अलग है, लेकिन कपड़े पे डिज़ाइन सेम है। तो मैंने कहा कि अम्मी मामी भी हमारे साथ कहीं मैचिंग पहनेगी तो हम उनके लिए भी एक सूट लेते हैं। तो आज ये मामी का ही सूट लेने गए थे, तो मुझे ये वाला सूट पसंद आ गया जो ब्लू उधर रखा हुआ बताऊंगी आपको। तो इसके साथ भी इस तरह से डार्क मेहंदी का कलर में, यानी कि ये दुपट्टा और बॉटम है, और कपड़ा दुपट्टे का इतना ज़्यादा सॉफ्ट है ना दोस्तों, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। और ये सूट आज लेकर आई हूँ। दुकान में बैठे बैठे ही मेरा इरादा बदल गया, क्योंकि अम्मी ने कहा कि ठीक है वो ग्रीन वाला सूट मैं ले लेती हूँ, और जो आज हमने बड़े वाले बॉर्डर का लिया है सूट ये मामी को दे देते हैं। और ये वाला सूट मैंने लिया है, मेरा ये वहीं पर बैठ के पसंद किया मैंने, जब उन्होंने दिखाया तो मैंने अपने लिए पहले निकाल लिया था। तो इसमें भी दोस्तों बेबी पिंक कलर का इस तरह से दुपट्टा और बॉटम है। इन सब सूटों में दुपट्टा और बॉटम सेम कलर का है, तो टॉप अलग कलर का है, एकदम डिफरेंट कलर का। तो इसमें भी दुपट्टे के काफ़ी ज़्यादा अच्छा फैब्रिक है दोस्तों, एकदम सॉफ्ट फैब्रिक है। तो ये वाले दो सूट आज लेकर आए हैं और ये वाले दो सूट कल लेकर आए थे। तो ये अभी ग्रीन वाला अम्मी का है, अम्मी ने पसंद किया है अपने लिए, और वो नीचे वाला मेरी बहन ने ले लिया है, और ये मामी का है, और इसके नीचे वाला जो है वो ये वाला मेरा है दोस्तों, मैंने अपने लिए लिए लिया है। इसको जब बताऊंगी, जब स्टिच करूंगी या फिर कहाँ पहन रही हूँ तो ज़रूर, अगर कहीं पहन रही हूँ तो ज़रूर आपके साथ शेयर करूँगी कि कैसा लग रहा है, कैसे स्टिच किया है मैंने इसको, तो आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो क्योंकि अभी इसको मैंने स्टिच करना भी है, इसके लिए अभी लाइनिंग भी लानी है हमें और धागे की रील भी लानी है। तो अभी तो स्टिच मैं इसे नहीं कर रही हूँ क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी पहले ही बहुत सारे कपड़े स्टिचिंग करने के लिए पीछे पड़े हुए हैं, क्योंकि मैं थोड़ी सी बीमार हो गई थी तो मशीन पर मैंने कोई सिलाई की ही नहीं थी। तो अभी दोस्तों ये हम लोग चारशंबे के दिन जब गए थे ना, वेनसडे के दिन तो हम लोग कैरी लेकर आए थे बाज़ार से, जब सूट वगैरह ख़रीद रहे थे। तो कैरी जब वो बेच रहे थे ना तो उन्होंने कहा कि ये कैरी अचार वगैरह डालने की है। लेकिन जिस दिन हमने लाया है उसके दूसरे दिन, बस एक ही रात गुजरी है तो उसके दूसरे दिन ही जब हमने इसको कट किया तो ये खट्टे हुए और मीठे हो गए। तो बस जो थोड़े थोड़े से ही अचार बनाया था, वो थोड़ी थोड़ी खट्टी कैरी ही इकट्ठा करके बनाया था। तो ये कैरी अभी हमने पकने के लिए रखी है। जब कम्प्लीटली पक जाएगी तो अभी हम आम ही खा लेंगे, जो बन जाएगा तो आ, फिर कभी अचार बनाऊँगी। तो दोस्तों ये है अभी फ्राइडे की मॉर्निंग का vlog. मॉर्निंग मतलब मॉर्निंग से स्टार्ट किया, सोचा था कि स्टार्ट करूँगी लेकिन हुआ नहीं। तो अभी जुमे के दिन है दोस्तों, ये मैं बंद गोभी बना रही हूँ। तो अब घर में पहले से एक बंद गोभी थी, मैंने कहा कि वो पकने के बाद और थोड़ी हो जाती है, तो अब ऐसा करें आप एक और लेकर आए। तो मैंने सोचा कुछ और था, हुआ कुछ और, क्योंकि मैंने सोचा था कि ढेर सारी गोभी बनाऊँगी क्योंकि दोपहर और रात के लिए चल जाएगी, लेकिन गोभी ढेर सारी हो गई और कुकर में जगह ही नहीं बच रही थी, तो इस तरह से मैं दबा दबा के भर रही थी। तो जैसे जैसे वो नीचे से पक पक के ना बैठती गई गोभी, छोड़ कम होती गई क्वांटिटी में, ऊपर से मैं डाल डाल कर प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद करती गई, तो फाइनली बन गई गोभी, अच्छी बनी थी। क्योंकि वैसे भी पकने के बाद स्पेस कम हो जाती है गोभी और पत्ता सब्ज़ी में। तो यहाँ पर अभी मैं गोश्त का सूखा बना रही हूँ, यानी कि सूखा गोश्त ये बहुत मज़ेदार बनता है। तो इधर गोभी बन रही है और इधर सूखा गोश्त भी बन रहा है और जो हमने कल वाली दाल बनाई थी तो थोड़ी सी दाल भी बची हुई थी, तो मैंने कहा कि दाल और गोश्त के सूखे का कॉम्बिनेशन अच्छा होता है और गोभी के साथ भी गोश्त के सूखे का कॉम्बिनेशन अच्छा होता है। तो दोस्तों अभी ये गोभी डाल डाल कर मैंने बंद कर दिया है इसको और दो सीटी लगा दिया है हाई फ्लेम पर। तो अभी गैस बंद कर दिया है, इसका प्रेशर रिलीज़ होने के बाद इसको मैंने देखिए निकाला है। और ये जिस तरह से आप देखें ना, भर नहीं रहा था, कुकर भर कर बह रहा था जिस तरह से कहूँ तो, लेकिन अब देखिए कितनी ज़्यादा क्वांटिटी कम हो गई, इसमें और बंद गोभी आ सकती है। तो इसको मैंने फाइनली बना, बना ही लिया। अम्मी ने कहा कि थोड़ी सी गोभी रख दो अगर नहीं आ रही है तो कुकर में। मैंने कहा कि अम्मी सारे मसाले और तेल वगैरह तो मैंने ढेर सारी गोभी, इतनी सारी गोभी के हिसाब का ही डाला है, तो मिर्च मसाले तो ज़्यादा हो जाएँगे। तो जैसे तैसे मुझे सारी गोभी बनानी ही थी, तो फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह बना दिया। सोचा कुछ और था कि मैंने ढेर सारी गोभी बनाऊँगी, शाम में रोटी बनाऊँगी, लेकिन शाम में रोटी तो मैंने बनाई नहीं। लेकिन सोचा था कि दो टाइम के लिए सालन ईज़िली हो जाएगा, लेकिन कुकर भर रहा था तो फिर भी मैंने बना लिया और दो टाइम भी माशाल्लाह हमने खाया, ज़बरदस्त बनी थी। और दोस्तों यह है एक दुपट्टा, दुपट्टा कहूँ या क्या कहूँ, ये एक प्लेन फैब्रिक था दोस्तों इस कलर का। तो अम्मी ने सोचा कि मैं इसको दुपट्टा बनाती हूँ, तो इस बड़े से फैब्रिक में से अम्मी ने ना दुपट्टे के साइज़ का कपड़ा कट किया और इसको इस तरह से लेस लगा दिया चारों तरफ से। लेस ये कुछ नहीं है दोस्तों, ये इस तरह से एक पिंक कलर का कपड़ा लिया था अम्मी ने, जो प्लेन कलर का आता है, इसका इस तरह से चौड़ी पट्टी बनाकर सारा बॉर्डर जैसे लगा दिया।
और जैसे ही ये बॉर्डर बनकर दुपट्टा रेडी हुआ ना, अम्मी ने इसको बना दिया, स्टिच कर दिया तो ये मुझे बहुत पसंद आया। तो पहले मैंने अम्मी से ये ले लिया तो अम्मी ने कहा कि ठीक है आप ले लो, क्योंकि अम्मी अपने लिए स्टिच कर रही थी तो मुझे पसंद आया तो मैंने मांग लिया कि अम्मी आप ये मुझे दे देना, इसके नीचे मैं सूट बनाऊँगी। तो किस कलर का सूट बनाऊँगी, प्लेन सूट, वो भी आपके साथ शेयर करूँगी। अभी तो लॉकडाउन है, जब बाज़ार सारे कंप्लीट खुल जाएँगे, जहाँ हमेशा से लेती हूँ ना वहीं से परचेज़ करूँगी प्लेन कपड़े, वहाँ पर अच्छे होते हैं सूट के लिए। तो माएँ ऐसी ही होती है, अपनी पसंद का सारा बेटियों को दे देती है, बच्चों को दे देती है, अपनी पसंद के ऊपर बच्चों की पसंद को तरजीह देती है। तो माँ तो ऐसी ही होती है कि मुझे पसंद आया, अम्मी ने सूट की उन्हें झट से उठा कर दे दी मुझे कि अम्मी मुझे पसंद आई मुझे दे दें। तो माँ का तो प्यार तोला नहीं जाता, नापा नहीं जाता, माँ का प्यार ऐसा ही होता है। तो माँ की तो जगह कोई ले ही नहीं सकता है, चाहे वो कितना ही मालदार पैसे वाला या अमीर शख्स हो। तो अभी दोस्तों ये तो ये जो शाइनिंग के शिमर जैसे कपड़े हैं दोस्तों, शिमर तो नहीं है, थोड़ी सी चमक है। ये दो ग्रीन कलर की अम्मी लेकर आई हैं ये ब्लाउज़ सीने के लिए, क्योंकि बहुत अच्छा कलर लग रहा था दोस्तों। और ये जो नासी वाले, जो लाल वाले कपड़े लाए हैं, इसको मैंने लाया है ताकि मैं ए लाइन अम्ब्रेला कुर्ती सी सकूँ, जिसमें मैं ऊपर जो लगाते हैं ना छोटा सा ब्लाउज़, वो और स्लीव्स इसकी बनाऊँगी। तो सोचा है यही करूँगी, देखते हैं क्या बनता है। उसके बाद जब आपके साथ शेयर करूँगी कि इस इन कपड़ों का मैंने क्या स्टिच किया है। और दोस्तों अभी यहाँ पर कपड़े सुखा रहे हैं और ये कल जुमे के, ये जुमे के दिन ही धोए थे मैंने, और कल जुमेरात को भी थोड़े से धोए थे, लेकिन जुमे के दिन सारे के सारे धो दिए मैंने जितने भी बचे हुए थे कपड़े। तो ज़्यादातर तो अम्मी ही धोती हैं, लेकिन मैं भी धोती हूँ कुछ कुछ। तो अभी देखिए सुबह का अच्छा सा मौसम हुआ हुआ है और बारिश तो इस, इस वक्त नहीं है। और ये कपड़े जो थोड़े से थे वो मैंने धो दिए हैं और ये सूख रहे हैं। तो दोस्तों इसी के साथ मेरा vlog इतना था, इतना सही था। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ नेक्स्ट vlog में। Take care, bye bye.